दोस्तों, आज हम बात करेंगे coscopin linctus syrup की, जो कि खांसी में काम आती है। पर कौन सी खांसी में काम आती है ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ और इसका कैसे यूज करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो दोस्तों, coscopin linctus जो कि बीई फार्मास्यूटिकल की आती है, बीई मतलब बायोलॉजिकल ई लिमिटेड, और इसकी एमआरपी आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज मिल जाती है, जिसका कंपोजिशन होता है क्लोरफेनिरामाइन और नोस्कापिन। इसमें जो पहले कंपोजिशन था वो अलग था, पहले इसमें नोस्कापिन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट आता था, बट अभी चेंज होके क्लोरफेनिरामाइन ऐड कर दिया गया है, जो कि अब ये आ, आपकी एलर्जिक खांसी में भी काम आती है। आ, और इस syrup का यूज सूखी खांसी में किया जाता है। जो नोस्कापिन होता है वो एक कफ सप्रेसेंट होता है, जो कि खांसी को दबा देता है, चलने नहीं देता है। और जो क्लोरफेनिरामाइन है आ, वो एक एंटी एलर्जिक क्लास की medicine होती है, जो कि आपकी अगर एलर्जी की वजह से जो खांसी आती है, कई लोगों को केवल रात के समय में खांसी चलती है, कईयों को सुबह चलती है, तो जो एलर्जी खांसी है उसको ये कम करता है और धीरे धीरे खत्म कर देता है। तो दोस्तों, अगर आप बात करें इसके साइड इफेक्ट्स की, इसके क्या साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, तो साइड इफेक्ट वैसे देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन किसी किसी को नोजिया या फिर उल्टी का थोड़ा सा मन होना आ, जैसा कुछ थोड़े सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, बाकी साइड इफेक्ट बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलते हैं। अब अगर बात करें इसकी डोज की कि कितनी डोज इसको देनी चाहिए, तो दोस्तों आ, जो छोटे बच्चे हैं दो से पाँच साल तक के, उन्हें आप दो से ढाई एम एल दिन में तीन बार दे सकते हो। और जो छः से बारह साल तक के बच्चे हैं उन्हें आप पाँच एम एल दिन में तीन तीन बार दे सकते हो। और जो बारह साल से बड़े हैं उन्हें आप दस एम एल वो भी आप दिन में दो से तीन बार दे सकते हो। तो इस तरह से ये जो है syrup बहुत ही बढ़िया काम करती है, बहुत ही बेहतरीन काम करती है। एकदम अलग साल्ट है दोस्तों, नोस्कापिन और क्लोरफेनिरामाइन, ऐसा साल्ट आपको किसी भी दूसरी syrup में देखने को नहीं मिलेगा और ये बहुत ही बेहतरीन काम करती है और आपकी जो खांसी है, बहुत ही पुरानी खांसी है, उसको भी ये खत्म करने में सक्षम है। Thank you दोस्तों, होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।